नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे नालको के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए या नहीं, और इस शेयर में जो आपको कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिल रही है उसके पीछे का क्या कारण है, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। सो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखेगा। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी का फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम के किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। कंपनी की annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement सारे के सारे पॉजिटिव में गाइस। कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर भी काफ़ी अच्छी है गाइस। सो गाइस, आप देख सकते हैं नालको में जो है आपको एक बहुत गिरावट देखने को मिल रही है गाइस। अपर लेवल से इसमें जो गिरावट हुई गाइस, एक तरफा गिरावट हुई है। बड़े प्लेयर्स ने इस शेयर को जो है डंप किया गाइस। और गाइस जो लेवल पे अभी ये है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट इस शेयर के लिए बना हुआ है गाइस, क्योंकि अगर ये इस सपोर्ट को तोड़ता है, 67 के सपोर्ट को तोड़ता है, तो यहाँ पे आपको एक और जो है भारी गिरावट देखने को मिलेगी और नेक्स्ट सपोर्ट इसका चौबीस रुपये के आसपास बन रहा है। तो मेरी आपको यही राय रहेगी गाइस, कंपनी में गाइस कोई भी कमी नहीं है, कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है। और अभी तो एक पॉजिटिव न्यूज़ आ रही थी गाइस नालको जैसी कंपनियों के लिए, क्योंकि यूएसए जो था वो रशियन एल्यूमिनियम पे बैन लगाने वाला था, जिससे जो इंडियन कंपनी है नालको जैसी, इनको बहुत फ़ायदा होने वाला था, क्योंकि इन्हें यूएस मार्केट का जो है ओपन एक्सेस मिलने वाला था गाइस। लेकिन तब भी इतनी पॉजिटिव न्यूज़ आने के बावजूद भी इस शेयर में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। इसका मतलब जो बड़े प्लेयर्स हैं वो इस शेयर को डंप कर रहे हैं। तो मेरी आपको यही राय रहेगी, अगर ये 67 के लेवल को तोड़ता है तो आप इस शेयर में जो है पोजीशंस जल्दी से मत बनाइएगा, एक जगह इसको सपोर्ट लेने दीजिएगा शेयर को। हम आपको बता देंगे शेयर कहाँ सपोर्ट ले रहा है, जब ये सपोर्ट लेगा तभी पोजीशंस बनाएगा, जल्दबाजी में कोई भी पोजीशंस मत बनाइएगा। सो गाइस, अभी जो है चाइना में भी थोड़ा इकोनॉमिक स्लो डाउन आया है, आपको पता है, उसकी वजह से जो है एल्यूमिनियम के प्राइसों में आपको एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिल रहा है, मेटल्स में एक नेगेटिव मोमेंटम और नेगेटिव सेंटीमेंट बना हुआ है। इसलिए मैं आपको यही सलाह दूंगा, अगर आप नालको जैसे शेयर में जो है पोजीशंस बनाना चाहते हैं तो आप अभी थोड़ा long term point of view लेके पोजीशंस बनाइए, तभी आप इस शेयर को जो पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए। अगर आप short term point of view से इस शेयर में पोजीशंस बनाने की सोच रहे हैं तो अभी सही टाइम नहीं है लॉन्ग पोजीशंस बनाने का। आप इस शेयर को शॉर्ट कर सकते हैं अगर इसने 67 की जो है अपने सपोर्ट को तोड़ा। तो मेरी आपको यही राय रहेगी कि गाइस अभी नालको में आप जो है ज़्यादा अपनी हैवी पोजीशंस मत बनाइए लॉन्ग साइड पे। लेकिन कंपनी गाइस फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, कंपनी का ईबीटा बहुत बढ़िया है गाइस, कंपनी की रिटर्न ऑन इक्विटी बढ़िया है गाइस, कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी बढ़िया है गाइस, कंपनी की अर्निंग पर शेयर भी काफ़ी अच्छी है गाइस। कंपनी को हम fundamentally five out of five star देंगे, लेकिन अभी जो है बड़े प्लेयर्स जो है प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं, तो आप इस शेयर से निकल जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।